सास्रिकाल जी चैनल पुझाबी देखरे सारे दर्शकान दा मैं शरी स्वागत कर दिया दर्शकान सब्तों पहला था इदास दिये के सरी देवेच जड़े लोग प्रेल दा महीना उन्ते इतजार कर रहे से पर दानमंत्री जस्टीन टूडन ने रूस दे दास ओर स्यासी ते बिजनस लीडरा ले एलनाल ने सेंक्शन्ज लंडन कांफेंस देवे शलादी मेर पतीन ते साधे निक्चाने सरी च हर साल होनवाली खालसा डे प्रेड होई कैंसल ते जे साल मी नगर कितन रद होन ते संगत चिन निराशा स्कूलां दे सलेबस दे वेच पड़ आई जाएगी मूल वासियां दे इतिहास दे कल्चर दी कहाणी सिख्या मंतरी जेनिफर वाइट साइड ने ते सबंदी जानकारी जिते खबरा विस्थार देनाल और सब पहला दास दिये के परदान मंतरी जेस्टिन टूडो इनने यारप दोरे ते लंदन कांफेंस दे वेच उना जानकारी देती है ते दास होर रूस दे ले जड़ियां सेंक्शन्स ने उयलान देती आने लगातार कांफेंस हो रही आने ते उते होर भी जड़े मिनिस्टर हैगे ने लीडर हो हैगे ने आगूने ओना देनाल परतान मंतरी जस्टिन टूडो लगातार जड़ियांने मीटिंगा कारेंने जहे देवेच वलादी मेर पतीन दे उते कई तना दे निशाने भी जस्टिन टूडो ने साधे है टूडो दे नाल इस News Conference दे वेच ब्रिटिश परदानमंत्री बॉरिस जॉंसन ते डच परदानमंत्री मार्क रोटावी मौजूर सन दोवा लीडरा ने मन्या है कि रूस दे एक्षन दे विश्व पर दे वेच वद दी अस्थिर्ता दे कारण डिफेंस दे खर्च बदानमंत्री बॉर्टावी मौजूर दे वल्लो अपनी जीडीपी दा दो फीसद दे डिफेंस दे खर्च दे लगाउन दे टीचे ले कैनेडा त्यार होवेगा या नहीं दास्तिये के परदानमंत्री जस्ट इंट्रोडो चार दे शान दे यॉरप टूर दे विच लंडन पहुंचे होईने अपरेल दा महीना जिमें या होँदा है ता खालसा डे प्रेड दिया जडियां त्यारियां हलाकि लोग पहला तो इशुरू कर दे ने ते उस दे प्रेड होंदा इंतजार कीता जारे होंदा है पर पिछले दो साल लगा था अशी देखे है कि प्रेड रद हो रही सी, कैंसल हो रही से ते इस साल भी एजड़ी खास सा डेड प्रेड एराध कर देती गई है इसनों लेके लोग कांदे विच काफी ज़ादा जड़ी है हल चल मची होई सी के लोग इस साल जड़ी सरी दे विच प्रेड हो जा रही है उस दा हिस्सा बननगे इसनों देखनगे पर इस वार भी ए कैंसल होनना लोग कांदे विच निराशा भी है गी है संगत खास तोर दे उते इसले बहुत महीने पहला ही त्यारियां शुरू कर देंदी है पर जिवें की इस दे विच बहुत जादा कट पहुंचता है लखाँ दी गिंती दे विच शरदालू वक वक थामा तो इस नगर किर्तन दा इस सिख दे प्रेड दा हिस्सा बन देने इसले शायद सिटी हजे त्यार नहीं सीगा क्योंकि पिछले दो साला करके कोविड करके जड़ा है ए प्रेड राद हो रही सीगी ते इस साल भी कई कारण इस प्रेड दे राद होंदे मने जारेने आव जान दे इस सबंदी की को जानकारी होर नशर कीती गई हजारा लखां दे गिंती दे विच हर साल ठाठा मारदा एकाठ जिस दिया तस्वीरां तुसी टीवी स्क्रीन दे देख रहे हो इस सरी दे नगर किर्तन दे विच होंदे है जो हर साल अप्पैल महीने कड़ जान दे जिस नो ख हाल सा डे प्रेड कैंसल हो रही सी आते इस साल काफी संगतनों उडीक सी के प्रेड होएगी पर नगर किर्थन करके इस साल भी इराध हो गई मुझे अजिए पर नगर को घान देख नहीं एक रहे हो जाए पर लुट जाया देख एज़ दो कि अज़े होँए कर दोटीजिए इस पर के अने मार्च पंदरानू फे रहे खावरी डेशनाया थे पर फी उप्यापिस ने धे अटे और हैंजिए वालों कि की यज़े अग सब्सक्राइब ने लिए बधान कर सकते हैं, नहींद खुछी हो सब्सक्राइब करके सकते हैं, इसलि कि कमें जड़ाइब छड़ाद गर टॉड़ा हैं, इसलिक टॉछी अपनिटी टॉज़ी टॉञएब टॉड़ा मासार लाग तक तक मासर बढ़ सबसे होंद पांथे रख रख पांचला करते हैं विचे हो रख ते रख ज़ रागता है कि अगए बाकिछ न भी रख खीए हो जड़िया थे कि अर्य पिझारी आज शी लिग्द हो बाकिए नहीं भी Ergebnis रख गणागा करने ज़ये हैं चन्ठाफ कंट्रोल केमिनिटें duż कि नगर किरतन रद हो नाल बाकिदे प्रोग्राम उलीक के जानगे या नहीं इस सबन दी दशमेश दरबार सरीतों मुनिंदर सिंग ने जानकारी को जिस तरह दे थी अप्रेल दा महीना ओंदे ये बहुत सारी संगत इंतजार कर रही हुंदी है खासा डेपरेड दा दास दी की खासा पंथ दी स्तापना दिवस देमदे नजर शेर दे वेच हर साल एपरेड गड़ी जान दी है एए इवन्ट ना सिरफ संगत लई तार्मिक पक्षों बलकि वपार पक्षों भी आपनीक वक्री था राखदा है जिस्ते हुन दोजार तेईन हों दी उमीद परगटाई जा रही है जिस्ते हो चैनल पंजाबी दी रिपो अजी निशान साइब की सेवा जैडी एक बहुत बड़ा काथ हूंदा है स्कंगत पड़ खाने के रिपार अधिय था भार तेईन रही है जाना साइब का था जाटाबी वपरोणा भार्टान साहिपने सेवारे भीपों जाए जाना थे साइपार थावार्ट था बड़ा है फ्लिवान के वुछेज अगर में पूर्स नेशनें, मुलनुवासी तो भी तक ऴी तुछेट आए अगर ओवर्माइश्टान के वाहँ थे हुदूट आएंप थे लिए, अगर्स नेशनें, मौनुवासी बीजि़ दिस्टिक वाहँ बेखेर काक्विट तो यहां, गिम्सटा ड़ो प्रोबोत करना है तो बहुत कोश्च एपन्ड जड़ा एप्रोपर्टी ते ग्रांज गॉट जो पाक्ति कम्यूनुटी देवेज प्रोग्राम हो रहे हैं तो पाक्ति कि पता होगे के नगती कि इतनपा में ऐसाल नहीं होना सढ़ी है तो पर जिड़े बहुत एहुझे क्युम्यूनिटी इवेंट्स है कि तरह मा कि जोट में ले हैं जिसमें जोपा गराए सकते हैं मूलवासी कौन ने उनना कल्चर की है इतिहास की है इन हमारी शायद बहुत ही काट लोग जान देने इससे लिए होन सिख्या दे पाठकरम दे वेच मूलवासी कहाणी मूलवासी इतिहास है उना दा कल्चर है उसनो जड़ा पाया जा रहे है इस सबंदी सिख्या मांतरी ने भी जानकारी देती है ते खास तोर देते जड़े इनू इंप्लिमेंट नहीं करंगे जड़े सबंदी सिख्या नहीं देती जाएगी पाठकरम दे वेच इसनो नहीं पाया जाएगा उना देती एक्शन भी हो सकता है सिख्या मंत्री जन्यवर वाइटसाइड ने साडिनाल इस सबंदी विसार दिनाल जानकारी जडिया उसाँजी कीति यह आउग जान देया ओफिया तो की कोजे सबंदी जानकारी दे रहे ने and it's something that the Ministry of Education in conjunction with our partners in the K-12 education system, educators, and importantly, the First Nations Education Steering Committee, which is a representative group of First Nations in British Columbia that concerns itself with Indigenous education. This has been a recommendation for quite some time. We know that having dedicated and required content, Indigenous-focused content was a recommendation and that was a call to action under the Truth and Reconciliation Commission. And we've had a number of reports in British Columbia that have pointed to the need to improve and make more robust our understanding of our shared history in British Columbia. And so we're taking a step now to build on work that's already been done to move towards that's making Indigenous-focused content are required. Well, you know, this has been developed in partnership with First Nations, with the First Nations Education Steering Committee. And really the response has been very, very positive. You know, I can tell you that when I meet with kids, when I have a chance to talk with BC students about how they feel about our education system, what do they think they need to be learning that they're not learning, this is an area in which they identify a gap in knowledge. And so even though there are currently courses available and offered in school districts that focus on Indigenous content through the focus on literature or through an Indigenous lens or history through an Indigenous lens, we need to take the next step and ensure that we are equipping BC's students with the history, the perspectives, the understanding that they need in order to move into, you know, what is an increasingly diverse and complex world. Yeah. Minister Jennifer, do you feel this step will heal the wounds of natives? Well, I think that when we talk about reconciliation and what we mean by reconciliation, I always think of the words of Justice Murray Sinclair, who was the chair of the Truth and Reconciliation Commission seven years ago now. And what he said was that education got us into this mess and education can get us out. And so that's what we're doing. We're working to build on the foundation we already have that that will that will look at our building a better understanding of our shared history in order to build a more positive shared future. What will the government and education department will do if if someone doesn't as it like as a subject? Well, our work will be to ensure that we are working with districts so that all districts are offering courses courses that will qualify for for this credit. And indeed, many districts are already offering courses that would satisfy this requirement. We've also built in a provision so that so that districts can work with local First Nations to build their own courses that are specific to the particular region of the province that they that they may be they may be in. You know, we have over 200 First Nations across this province. We are so fortunate to have such an incredible and rich diversity of knowledges and perspectives and history to learn. So there will be many opportunities for students to to take courses they need. Yeah. What all will be taught about the natives? Well, there's you know, there's a number there are a number of perspectives and different kinds of knowledge already taught. There is there is literature that there are literature courses. There are new media courses. There are history courses. There are sort of contemporary indigenous studies courses, all that look at the history, the cultures, the perspectives, the oral traditions, the the of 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 various First Nations. There are also language courses. And we are increasing the number of different language, indigenous language courses that are available in our school system, because we know how important it is to to preserve and expand the the teaching of indigenous languages. Maybe Minister Jennifer may be delayed, but do you think it was necessary? I think it's absolutely a necessity. It's something that has been called on for by by educators, by parent groups, by super and by administrators in our school system. And importantly, by first by First Nations and by indigenous people as an important step in moving reconciliation forward. Our government is profoundly committed to reconciliation. We have passed the Declaration of the on the Rights of Indigenous People Act, which sets out a framework for all of these these this and other actions by government. So I think at this time in our history, at this time in our development as a society, if not now, when? This is the time to ensure that we are really understanding the impact of our shared history, so that we can build a more positive collaborative future. We have a better plan. Thank you. Thank you. Thank you. दुन्या दी सब तो वड़ी जड़ी जड़ी एसोसीेशन मननी जान दी है, और जड़े बच्याँ ने, जड़े भी लोका ने, एरलाइन इंदस्ट्री जड़ी जाना हुंदा है, टूर्न ट्रेवल हो दे जाना हुंदा है, ग्रुप दे वेच तां उइससे कंप्ली दे थू जड़े ने इन दे प्रोग्राम जड़े हों देने उना सबंधी जानकारी हासल कर देने इस तो इलावा जड़ा है वेस्टमिस्टर कॉलेज देवलो नवा प्रोग्राम भी लॉंच कीता जा रहा है एटा देवलो स्टू बंजोरी देती गई है आओ जानते हैं इस जड़ादा पहला आईटा अथराइज जिड़ा है उस सेंटर बना जा रहा है उस देविच घो होर वी प्रोग्राम जड़े इन्क्लूड कीते जा रहे नहीं प्रोग्राम केड़े आरे ने उस सबंधी गालवात कार दियां सुहेल जी सारनाल जुड़े होईने सुहेल जी पहले एक प्रोग्राम जड़ाओ चलाया जा रहा है पहला थासी उस प्रोग्राम बारे जानना चाहा मांगे कि उस प्रोग्राम देविच की की हैगा की ओ प्रोग्राम है किस तरा दी स्टडियों देविच कराई जान दी है तैंक्यू सबसे पिल्दो मैं आपको एड़ा के कराता है अमंग मेम्भ एर लाइन घर बण्स अंग ऴुटॐ निया में एर Yin- लाइन उनकी लित ट्रैनिंग तर्णियर रॉय्टॉ है जलों en के यह कि यह तंची रॉय ஊ ट्रेंड के मताभ् सबसक्तराइए और उसके ट्रे लिए ज़िश त्रेनिंग जब्यूद करनी है वह में जर्टियल में में है मе और एक मिय अबीन द्धे एरटा करेंग रेता कहWithअ पहले एर्टा कि अंचे एर्डा क्रेंग इन्र अमेरिका और क असवकर कोई भी नहीं है Iran we the first Air एर्टराइस ट्रिणिंग अर्ट सेंटर यो केन एक महने का प्रोग्राम होगा प्लस एक महने का प्राटिकम होगा इसके बाद जो हमारी जो ग्रेजवेट्स होंगे वे किसी भी एरलाइन यह ट्रैवल एंट टूरिजम इंडिस्ट्री में जॉब कर सकेंगे और यह पहली ट्रेनिंग होगी जो के बाख़धा बाख़धा एड़ा इन अमेरिका और कैनिडा जो के कोई कोई और यहां के लोगों के लिए बड़ी एक आपरशिनेटी होगी कि इस ट्रेनिंग प्रोग्राम एटेंड करने के बाद ऐसे इनोंने एड़ा का सेटिफिकेट भी इशू होगा और वो किसी भी एरलाइन्स में या ट्रैवल सेंट्रल में वाखे है और यह ट्रेनिंग आप सब के लिए यहां पर अवेलेबल है सुहेल जी इस ट्रेनिंग नो लाइनवले किन्ने को स्टूडेंट था नो लाग देने पहलना भी तो अड़े वेस्ट मिस्टर कॉलेज देवले प्रोग्राम चाल रहा है ते किन्नी को त मुझे को अपरचुनिटी को सकते हैं यहां पर तो नहीं को एंट्री लेवल पोजिश्टन दी आती हैं तो अब हम जो है इस किल मैंपावर देरे हैं ट्रेवल र टूरिश्म इंडस्टी को एयरलाइन को तो यह एरलाइन्स के लिए वड़ी एक एक अट्रेक्शन होगी कि ताकि उनको इनिशिल ट्रेनिंग देने की जुरुत नहीं होगी तो एरलाइन भी इसमें बहुत खुश होगी कि यहां पर इस्किल में पाउर जो के एरलाइन के स्टेर्नेट के मताबिक जो ट्रेंड हैं जो डिरेक्टली प्रोड़क्टिव हो सकते हैं फॉर देर जॉब तो यह बहुत बड़ी ऑपर्चुनिटी एफ अधर यंग फिफल ऑफ वेडिश क्लॉंबियान इस्पेशली सरी एटा की तरफ से एटा देवलों केडियां एदादियां चीजां से गियां जिनानों प्रोटो को स्पेशली डियां गाइडलाइन सी जिनानों एप्रोग्राम लि होती है आपके पशर्सविस रीसोर्स का मतलब आप पास कालिफाइड एड़ा के कौलिफाइड इंस्टॉक्टर्स हों जिननका के अद़र की फ् shortcut इंस्पेशंस हो से और मेरे मेर तालुख क्योंके तो आपके एर लाइन से रहा है पर लास्ट सिक्सियर से और मेरे तौम कौलिफ क्वालिफ के लिए लिए जो और जो किसी और कौलिज के पास अविलिबल नहीं जो के एर अधराइज इंस्टर्टर साओं वी अधर दफर्स्ट वन है इस रिगार्डिंग जड़ी इन्फोर्मेशन है उस सारे तक कि में जड़ी है पहुंचन जा रही है जाहिर जी गाला है कि इस बुद्वार नूवी तुसी जड़ा इवंट करवान जा रहे हूं उस इवंट दे वेच की कुछ खास होएगा कौन-कौन ओदे वेच एजा महमान जड़ा उस शिरकत कारे ने ते की इन्फोर्मेशन हो दे वेच देती जाएगी और स्पेशली एटा दे वरलो जड़े ने ओना दे मैनेजर वी कि इस इवंट दा हिस्सा बनन जा रहे हैं हम बड़े शुगर गुजार हैं एटा कि जो एटा का जो ट्रेनिंग का जो हैड है इन्फ़ाग से यहां से ही उसका तालुक है गौजित-गिल उन्होंने एग्री किया कि वो परसनली वो यहां पर आ रहे हैं सेटिफिकेट अवार्ड करने के लिए हमें हमें तो हमने यहां पर शरिटन होटल जो के गिल्फर्ट पे वहां पे तरिफ तक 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 रिब का अधर किया है जिसमें हमारे में मेंबर आफ पार्लिमेंट लोकल फ़ालीमेंट और अमलेज ने भी एगरी किया है कि वो इसमें पार्टिसपेट करेंगे और आइ होब के और मुझे एंवीद है कि ये बहुत तमाम लोगों के लिए बहुत एक अच्छा एक ऑपरचिनिटी तो इस्पेशली हुन जे बीसी देवे चर्थ उसी ए ऑपरचिनिटी वेस्टमिस्टर कॉलेज ले आ रहे है ताह ओना देनल की और नो फाइदा हुएगा की और नो डिड़ा मैसिज कनवे करना चाहूंगा हम इनिशली जो प्रोग्राम स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कस्टम या किसी बीकसिमर सर्विसिस के एरिया में लाप जा पासिल कर सकतें ना सिफ एरलाइन में बंके ट्रैवलल ενट टूरिजम इंडिय में होटल में और या प्रिचिटृट्टर से डिलेडड जो कोई भी इलेड़्सिस मौ आवासे और यह यू युल बींक्ट Лिवेड़ स्प आपके लिए बहुत बड़ी ऑपरशुनियोटी होगी कि आप इसकिल्ड मैन पावर हैं एर आटा के इंटरनेशनल स्टेंडर्स के मतमताबिख तो आपके लिए बहुत बड़ी ऑपरशुनियोटी होगी तो के जॉब इन एनी एर एरलाइन सो जिना ने थोड़ एनल कॉंटेक करना है का एडमिशन लेंड लिया कि में ओ केड़े प्लाटफॉर्म दोते तरना जाके तेके में रिड़ा कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारा 604-588-588-0 इस पर कर सकते हैं या फिर वहमें इमेल करें info at westminstercollege.ca या हमारी website पर आज तमाम information देख सकते हैं www.westminstercollege.ca उस पर सकते हैं और हम अपनी तरफ से पूरी कोशिच करेंगे ताह आपको ऐसा ट्रेंड करें कि आप डिरेक्ली राइट अवे आप एयरलाइन में जाके आप शो कर सकें कि आप वेस्टमिस्टर कॉलिज के एड़ाइस ट्रेंग सेंटर के आप ग्रेजवेट हैं और होपफुली य इस पार्सिपेशन और एक्टिवली में इन्वाफ होने का है थैंक्फुल तो इस्पेशली तो यू शेरी और चैनल चैनल तो वेस्टमिस्टर कॉलिज देवलो जिड़ा है एटा देवलो ऑथराइज है गया और उना देवलो जिड़ा प्रोग्राम नवा लांच कीता जा सब्सक्राइब करो चैनल पंजाबी ते नोटिफिकेशन ली बैल आइकन वाले बटन ते क्लिक करो